नमस्कार दोस्तों, Ambedkar classes में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग complete Lucent GK physics chapter wise onliner question को पढ़ेंगे, जो चैप्टर नंबर ग्यारह dhoni Tarang. देखिए क्वेश्चन नंबर वन, dhoni Tarang कैसी तरंग होती है? dhoni Tarang कैसी तरंग होती है? अनुदैर्ध्य तरंग होती है। देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड, हमारे कान कौन सी ध्वनि तरंगों को सुन सकती है? तो हमारे कान कौन सी ध्वनि तरंगों को सुन सकती है? श्रव्य dhoni Tarang, जो कि 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 हर्ट्ज के बीच होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन, अवश्रव्य तरंगे यानी इंफ्रासोनिक जो ध्वनि तरंगे होती है होती है 20 हर्ट्ज से नीचे, 20 हर्ट्ज से नीचे। देखिए क्वेश्चन नंबर चार, पराश्रव्य तरंगे यानी अल्ट्रासोनिक वेव्स को कौन सुन सकता है? देखिए ये सबको ज़्यादातर जानवर जैसे कुत्ते, बिल्ली, चमगादड़, इसमें सबसे अधिक होता है चमगादड़ आता है। इसका जो जो होता है ध्वनि बीस हज़ार हर्ट्ज से जो होता है अधिक होता है। नेक्स्ट, पराश्रव्य तरंगों का उपयोग किस प्रकार किया जाता है? देखिए ये क्वेश्चन बहुत आता है पराश्रव्य तरंग से। पराश्रव्य तरंग का उपयोग किस लिए किया जाता है? समुद्र की गहराई को नापने के लिए, उसके बाद संकेत भेजने के लिए, जिस समुद्र से जो दूर जाता है उसको संकेत भेजने के लिए, या फिर जैसे वायुयान का जो कल पुर्जा या फिर घड़ियों के जो पुर्जों सबको, ये सबको साफ करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर छः, ध्वनि की चाल अधिकतम होती है। देखिए ध्वनि का चाल जो होता है सबसे अधिक होता है ठोस में, फिर उसके बाद होता है द्रव में, फिर उसके बाद गैस में। ठोस में जैसे लोहा five one three metre per second होता है, उसके बाद जो पानी जल में one four eight three metre per second, उसके बाद वायु यानी हवा में जो होता है तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकेंड। ये भी आता है एग्जाम में बहुत ज़्यादा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, ध्वनि की चाल पर दाब का क्या प्रभाव पड़ता है? देखिए ध्वनि की चाल पर दाब का क्या प्रभाव, दाब का क्या होता है? ध्वनि की चाल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। वायु में क्वेश्चन नंबर आठ, वायु में एक डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ाने पर ध्वनि के चाल क्या होता है? देखिए वायु में अगर एक डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ा देंगे तो ध्वनि का चाल होता है बढ़ जाता है। Zero point six one metre per second का वेग ध्वनि का चाल क्या होता है? बढ़ जाता है। ये भी बहुत आता है कोई भी एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, शुष्क वायु की अपेक्षा नमी युक्त वायु में ध्वनि की चाल अधिक होती है, क्यों? देखिए शुष्क वायु की अपेक्षा में नमीयुक्त नमीयुक्त वायु में ध्वनि की चाल अधिक होती है, क्योंकि नमीयुक्त वायु का घनत्व क्या होता है? कम होता है, इसमें dhoni Tarang क्या होता है? ज़्यादा दूर तक जाता है।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर दस, ध्वनि की तीव्रता व्यक्त करने का मात्रक क्या है? बेल। ध्वनि की तीव्रता को किसमें व्यक्त किया जाता है? बेल, डेसिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, प्रतिध्वनिक सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच की दूरी क्या होता है? प्रतिध्वनिक सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच की दूरी होती है सत्रह मीटर, यानी सिक्सटीन पॉइंट सिक्स मीटर, लगभग देता है सत्रह metre. Next question, question number बारह, कान पर ध्वनि का प्रभाव होता है। कान पर ध्वनि का प्रभाव कितना होता है? वन बाई टेन सेकेंड, एक बटा दस सेकेंड तक हम लोग को ध्वनि का प्रभाव। जैसे कि देखिए टीवी देखते हो तो अचानक से करंट कट जाता है, तब भी थोड़ा देर तक हम लोग को क्या सुनाई दे रहा है, जैसे आवाज़ लगता है तो ये, या फिर जैसे बॉक्स बजता है तो बॉक्स बंद हो जाने के बाद भी कुछ देर तक तो ये कान पर ध्वनि का प्रभाव रहता है। कितना सेकेंड? एक बटा दस सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तेरह नंबर, ध्वनि दिन की अपेक्षा रात में अधिक दूर तक सुनाई पड़ती है क्योंकि ध्वनि के अपवर्तन के कारण। ये भी बहुत अधिक आता है, ध्वनि दिन की अपेक्षा रात में अधिक दूर सुनाई देती है क्योंकि ध्वनि के अपवर्तन के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह, डोपलर प्रभाव किससे संबंधित है? डोपलर प्रभाव किससे संबंधित है? ये, ये भी ध्वनि के श्रोता से। जैसे ट्रेन, ट्रेन जो होता है सीटी बजाते हुए आता है तो जैसे जितना ज़्यादा सामने आता है जो ट्रेन का जो हॉर्न का आवाज़ होता है बढ़ते जाता है, अगर दूर जाएगा तो ट्रेन का आवाज़ का जो हॉर्न का आवाज़ होता है क्या कम होते जाता है। ये इस प्रभाव को क्या बोलते हैं? डोपलर प्रभाव। ये ध्वनि से संबंधित है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें तथा कमेंट और शेयर करें। हम लोग का ये जो लूसेंट सीरीज चल रहा है इसमें कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ सकते हो आप, और इसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सबको चुन के लिखाया जाता है जो कि आपका किसी भी एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबको इस क्वेश्चन को पढ़े, बहुत इंपॉर्टेंट है।